नमस्कार आज मैं ऐसी जड़ी बूटी के बारे में बताने जा रहा हूँ जो बहुत ज़ादा हमारी बीमारियों को दूर करने में हमारी सबसे ज़ादा मदद करती है जिसका नाम है पिपला मूल पिपला मूल का मतलब यह है कि पिपल की जड़ जिसे पिपला मूल के नाम से जाना जाता है कई लोग क्या करते हैं इसकी लता को लेके छोटी-छोटी कटिंग कर देते हैं जिससे क्या होता है कि वो फिर पिपला मूल बना के बेजते हैं और पिपला मूल की जो लता है उसमें आपको गांठ नहीं मिलेगी जबकि पिपला मूल जो है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसके अंदर गांठ मिलती है गांठ जैसी ये मान के चलिए कि मैं आपको दिखा देता हूं कि ये जड़ है ना आपने इसके अंदर बीच में गांठ देखें ना जैसे हम ट्यूमर भी बोलते हैं तो वो बीच में जुरूर पाया जाता है इसके चारो तरफ द है वो सस्ती भी देदेंगे आपको लेकिन उसका कोई फायदा नहीं है उसका उतना फायदा बिलकुल भी नहीं कर पायेगा वो क्यूंकि पिपला-मूल के ज्यादा फायदे होते हैं वह शद्वियों में भी पिपला-मूल का इस्त्माल किया जाता है अब मैं आपको इसकी म मात्रा होती है चुथाई चमच से आधा चमच तक लगबग मान के चलिए कि एक गराम से लेके तीन गराम तक आप सुबह और एक से तीन गराम तक साम को भोजन के एक गंटे बाद इसका इस्तमाल किया जाता है कई लोग इसके पाउडर को काड़े के रूप में बना के भी ले जाए उसे नीचे उतार के चान के स्वाद अनुसार और अपनी बीमारी के अनुसार अनुपान मिला के अनुपान का मतलब शेहद, मिस्री, देशी, खांड या जो भी आपको बीमारी के अनुसार बताया जाए उसको मिला के इसका इसका इस्तमाल काड़े के रूप में भी क पड़ती है जादतर बीमारियों को ये एक से तीन महीने में खतम कर देता है मगर जो पूरानी बीमारी होती है उसमें थोड़ा समय जादा लग जाता है मगर वो भी पूरी तरह से नश्ट हो जाती है जो लोग सूखी खासी से परेशान है उन लोगों को कहना चाहूंगा कि खाने के एक घंटे बाद चाटे और आदेगहं तक कुछ भी खाना पीना आपके लिए मना है इससे क्या होगा आपकी सूखी खासी पूरान रूप से नश्ट हो जाएगी और आपको खासी में बलगम आता है और बहुत परेशान रहते हैं बलगमी खासी है तो इसका इस्तम इसी पाउडर को जो आपको बताया ना सोठ मग पिपल और पिपला मुल का जो पाउडर बनाया आपने चोथाई चमच पाउडर लेके उसमें एक चमच देशी गी गाय का देशी गी मिलाके आप उसको सुबे शाम दिन में दो बार इस्तमाल कर सकते हैं खाना खाने के एक को अच्छे कोलेस्ट्रोल होते और गटे रहते हैं तो ऐसी लोग आप खास तूर पर आपको कहना चाहुँगा जिनका कोलेस्ट्रोल लेवल बढ़ा हुआ रहता है वह गी का इस्तमाल ना करें उनके लिए मैं अन्य चीज बतायता हूं उसका इस्तमाल करके आप इसका उबल उबल के जब पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के उसमें आप देशी खांड या मिस्री स्वाद नुसार मिला के सुबे शाम खाना खाने के एक घंटे वाद इस्तमाल करने से खांसी से पूरन रूप से आपको छुटकारा मिल जाएगा स्वर्भंग में इसका इस्तमाल कैसे करें स्वर्भंग में आवाज बैठ जाती है आवाज निकलती नहीं है जो हमारे वोकल कोड पे सूजन या इंफेक्शन के कारणी परेशानी हो जाती है आनने भी बहुत कारण होते हैं कहने का मतलब स्वर्भंग अगर आपका किसी भी का पाउडर बनाएंगे आप और इसका पाउडर चोथाई चमच से आधा चमच लेके एक बरतन में डालें और उसमें एक कप पानी डालके अच्छे से उबलने दे जब उबल उबल के पानी आधा कप रह जाए उसे नीचे उतार के चान के उसमें स्वाद अनुसार देशी बार नश्ट हो जाएंगे और खास तोर पे स्वर्भंग की शिकायत आपकी दूर हो जाएगी जिन लोगों का पेट फूला हुआ रहता है बार बार पेट में दर्द की शिकायत तंग करती है ऐसे लोगों को कहना चाहूंगा कि अजवैन 20 ग्राम पिपला मुल 20 ग्राम सोठ 20 ग्राम लाके पीस के पाउडर बना ले और चुथाई चमस सुबे चुथाई चमस शाम को खाना खाने के आदे घंटे वाद गुन गुने पानी के साथ इस्तमाल करने से पेट में गैस नहीं बनती है और खाना भी जल्दी पच जाता है और पेट में अगर आपको आमाशे म आन्तों में कहीं भी किसी भी कारण से अगर सूजन इंफेक्शन हो रहे है और किसी कारण से पेट में धर्द हो रहा है तो उसकी समस्या से भी आपको चुटकारा मिल जाएगा जिन लोगों का पीलिया बढ़ गया है जिसे हम कहते हैं लीवर की तिली का बढ़ जाना जिसकी वज़ा से उनको पेट से संबंदित विकार बहुत जादा तंग करते हैं ऐसे में आपने कोड तुमबा जिसे इंदरायन फल के नाम से जानते हैं वो 50 ग्राम लेना है आपने पिपला मूल 50 ग्राम लेनी है और कुटकी जिसे हम कडू के नाम से जानते हैं वो 50 ग्राम लेना कि आदा चमद सुबह आदा चमद शाम को खाना खाने से आदा घंटा पहले गुन-गुने पानी के साथ लेना शुरू कर दे और समय समय पर अपने पेट के डॉक्टर को दिखाते रहें और पतार चलता रहेगा आपको कि आपकी लिवर की तिली अपने आकार में आने लग गई है और आप पूरन रूप से स्वस्त होने लग गई हैं इसलिए बोला है कि आप अपने डॉक्टर को दिखाते रहें ताकि आपको भी पता चलता रहें कि इस नुस्के से कितना आपको आराम मिलता जा रहा है जिन लोगों को गुलम रोग की शिकायत है गुलम रोग में अगर आपका कफ दोश बढ़ गया तब भी हो जाता है पित द की कौयता है खास स्धोर पेट में कभी कहीं भी गांट कभी दर गोंगती और गोंगती क्भी दर गोंगती एक इदर गोंगती तो ऐसे में आपके लिए इसका इस्त.माल करना बहुत फायदेमंद है बिप्ला मूल की जड़ आपने लेनी है जै on मूल का मतलब जड़ी कहा जाता है, तो कहने का मतलब पिपला मूल आपने लेना है 20 गराम, खदिर की चाल जिसे खैर चाल के नाम से भी जानते हैं, वो लेनी है आपने 20 गराम, और सबसे बड़ी बात आपने सोठ, जिसे अदरक को सुखा के बनाते हैं, उसे सोठ कहते हैं, तो वो लेना है आपने 20 गराम, तीनो को लाके पीस के पाउडर बनाना है, और आधा चमच पाउडर को एक बरतन में डालके, एक कप पानी डालके अच्छे से उबलने दे, जब उबल उबल के आधा कप रह जाए, उसे नीचे उतारके, चान के उसमें शेहद स्वाद अनुसार मिला के, सुबे शाम खाना सुरू कर दे, सोरी पीरना सुरू कर दे, तो आपको बहुत अच्छा लाब मिलेगा, कई बार हो जाता है, तो इसका इस्तमाल करने से, गुलम रोग की सकायत हमेशा के लिए दूर हो जाती है, जिन लोगों के बार बार पेट में कीड़े की समस्या तंग करती रहती है, बार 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 दवाईयां खाते हैं, कीड़े निकल जाते हैं, फिर भो जाते हैं, तो ऐसे में पिपला मूल 20 गराम, पवार के बीज 20 गराम और वाईवरिंग 20 गराम, तीनों चीजों को लाके पीस के पाउडर बनाना है, आदा चमच पाउडर सुबे, आदा चमच पाउडर शाम को, खाना खाने के एक गंटे बाद गुनबुने पानी के साथ लेना है, ऐसा करने से आपको बार-बार होने वाले पेट में कीडे की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा, और अब पूरन रूप से स्वस्त हो जाएगे, दमे की समस्या जिन लोगों को परेशान करती है, सांस बहुत ज़्यादा फूलता है, ऐसे लोगों को कहना चाहूंगा, ऐसे में हल्दी की गांट 50 ग्राम, पिपला मूल 50 ग्राम, मग पिपल 50 ग्राम, तीनों को लाके पीस के पाउडर बना लें, और आधा चमस सुबे, आधा चमस शाम को खाना खाने के बाद, गुनगुने पानी के साथ इस्तमाल करने से, दम्य की शिकायत दूर होती चली जाती है, टीबी की समस्या जिन लोगों को तंग करती है, चाहे उनके आंतों में टीवी है, चाहे फेफडों में टीवी है, चाहे उनके हडियों में टीवी की समस्या है, और वो दिन परते दिन कमजोर होते चले जा रहे हैं, शरी में हमेशा बुखार बना हुआ रहता है, ऐसे में रुदंती फल 50 ग्राम, पिपला मूल 50 ग्राम और अशुगंदा की जड़ 50 ग्राम, लाके पीस के पाउडर बना लें, एक चमच पाउडर सुबे, एक चमच हो और डिलीवरी में किसी परकार की महिलाओं को समस्या ना हो, क्योंकि उस समय महिलाओं को बहुत ज़्यादा दर्द के से गुजरना पड़ता है, और वो दर्द का समय बहुत ज़्यादा लंबा अगर बीत रहो तो वो तो बहुत ही बेकार माना जाता है, तो ऐसे में उनों को लेके पान के पत्ते में डालके थोड़ा सा सिंदा नमक मिला के उस पत्ते को लपेट के उन महिला को कहे कि थोड़ी देर के लिए आप चबाएं और उसका रस अंदर ले जाएं ऐसा करने से डिलीवरी जल्दी हो जाती है और डिलीवरी में होने वाली समस्याइं जैस जितना समय लगना चाहिए उतना ही समय लगता है। समय से ज़्यादा समय नहीं लगता और वो महिलाए अपने आपको अच्छा भी मैसूस करती है। कई महिलाओं को delivery तो हो जाती हैं मगर अपरा गिरने में बहुत समय लग जाता है। और उनको बहुत परेशानी होती है, शरी में बुखार, पेट में, पेडू में भारीपन, दर्द से गुजरना पड़ता है, तो ऐसे में आपने सोट लेना है 50 ग्राम, अजवैन लेना है 50 ग्राम, और पिपला मूल लेना है 50 ग्राम, लेके पीस के पाउडर बनाना है, और अनुसार सहद मिलाके, और थोड़ा सा घी डालके महिला को पीने के लिए दे, उसी समय आदे घंटे के अंदर अंदर अपरा बाहर आ जाएगा, अनिद्रा, नींद ना आना, इस समस्या से आज के समय में जादा लोग परेशान है, क्योंकि टेंसन भुरा महोल, चाहे बच् पढ़ाई की टेंसन, बड़े हैं तो कामकाज की टेंसन, भुजुर्ग हैं तो परिवारिक टेंसन, तो कहने का मतलब कई लोग नींद की गोली खाते हैं, फिर भी नींद नहीं आती, कारण होता है दिमाग में तयार होने वाले केमिकल आसंतुलन हो जाते हैं, आसंतुलित ह होने के कारण नींद की परेशानी आ जाती है, देसी भासा में समझायता हूं कि नसों में दिमाग में खुशकी उत्पन हो जाती है, जिसकी वज़ए से नींद नहीं आ पाती है और सो भी जाते हैं तो दिमाग इदर उदर घुमता है, ऐसे में आपने क्या करना है, सर्प ग और साम के समय जो सोतने से कम से कम तीन या दो घंटे पहले गाई के गुनगुने दूद के साथ इसका इस्तमाल करने से अच्छे से सोते समय नींद आती है और नींद की गुली की समस्या भी खाने की समस्या हमेशा के लिए दूर होती चली जाती है मतलब उसकी आदत छोड़ पूर्सों में या महिलाओं में योन शक्ति की कमी आ जाती है जिससे परिवारिक जीवन नश्ट होने के समकागार पे हो जाता है और कई लोगों का तो नश्ट भी हो जाता है तो ऐसे में आपने पिपला मूल 20 गराम लेना है जाय फल 20 गराम लेना है और जो आपने अकर करा 20 गराम लेना है तीनों को लेके पीस के पाउडर बनाना है आधा चमच पाउडर सुबे आधा चमच पाउडर साम को गाय के गुनगुने दूद के साथ इस्तमाल करने से योन शक्ती में विर्दी आती है और परिवारिक खुश्या वापिस आ जाती है और परिवारिक जीवन भी बहुत खुशहाल वीटता है और मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि आपको ये पिपला मूल अगर आप जहां रहते हैं आसपास मिलता है तो बहुत अच्छी बात है अगर आपको नहीं मिलता तो आप हमसे भी संपर्क करके पिपला मूल आप मंगवा सकते हैं ओनलाइन आप फोन करके हमसे मंगवा सकते हैं पहले कोशिश करें कि आपको आसपास से मिल जाए अगर नहीं मिलता तो आप हमसे मंगवा के आप अपनी बीमारी अनुसार जो भी मैंने आपको बताया जड़ी बुटियां वो भी आप हमसे मंगवा के इस्तमाल करके लाब उठा सकते हैं और आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ धन्यवाद